हेलो एवरीवन, और आज की रेसिपी है एक बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट की रेसिपी और ये है Papite Ka Chilla। इसको पुडला भी कहा जाता है, ये कच्चे पपीते से बनता है। ये एक मीडियम साइज़ का कच्चा पपीता है जिसको मैंने छील लिया है। इसके अंदर से जो वाइट वाइट पोर्शन होता है और बीज होते हैं वो डिस्कार्ड कर दिए हैं और उसके बाद आप इसको ग्रेट कर लीजिए मीडियम साइज़। बहुत फाइन या बहुत थिक इसको ग्रेट नहीं करना है। इसके बाद एक मीडियम साइज़ का ऑनियन इसमें चॉप करके ऐड कर दीजिए और बाकी मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़े ज़्यादा से ग्रीन चिलीज़ और ज़्यादा सा हरा धनिया चॉप करके। लाल मिर्ची का पाउडर, धनिया का पाउडर, हल्दी का पाउडर, थोड़ा सा हींग, थोड़ा सा गरम मसाला और ये है आमचूर का पाउडर, थोड़ी सी चीनी और स्वाद के हिसाब से नमक। ये सभी चीज़ें मिलाकर अभी ये जो पपीता है इसको इन मसालों के साथ अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए। आप चाहें तो इसमें अदरक लहसुन भी काट कर डाल सकते हो, चाहें तो अजवाइन, चाट मसाला, जो भी और थोड़े मसाले आपको अच्छे लगते होंगे वो भी आप ऐड कर सकते हो। ऐड कीजिए इसमें बेसन और थोड़ा सा पानी मिला के इस तरह का गाढ़ा घोल बना लीजिए। बेसन कम ही ऐड कीजिए, इसमें पपीते की मात्रा ज़्यादा रहनी चाहिए, मतलब ज़्यादा हमें सब्जियाँ चाहिए, बेसन सिर्फ बाइंडिंग के लिए चाहिए। इसके बाद एक पैन में डालिए मस्टर्ड ऑयल। मैं इसे मस्टर्ड ऑयल में बना रही हूँ, आप जो चाहें वो ऑयल इस्तेमाल कर सकते हो, घी में भी बना सकते हो। मैंने यहाँ थोड़ा ज़्यादा ऑयल लिया है क्योंकि ये ज़्यादा ऑयल में ही सेके जाते हैं, but if you are looking for healthy variation तो आप ऑयल कम कर सकते हो। दो लेडल फुल ये बैटर मैंने ऑयल में डाल दिया है, इसे फैला लीजिए और इसे सिकने के लिए रखेंगे। ये जैसा चीला होता है ना, किसी भी सब्ज़ी का जब हम चीला बनाते हैं तो चीले से काफ़ी मोटा बनता है ये। जैसे राजस्थानी खोबा रोटी होती है या फ्लफ़ी ऑमलेट, उतना मोटा ये बनता है, बिल्कुल बारीक नहीं होता है। इसको जगह जगह से थोड़ा सा आप पियर्स कर दीजिए, थोड़े थोड़े छेद यहाँ वहाँ कर दीजिए, इससे इसको अंदर तक कुक होने में हेल्प मिलेगी क्योंकि ये थोड़ा सा थिक होता है। थ्रू आउट फुल फ्लेम पे नहीं इसे पकाइएगा, थोड़ा मीडियम फ्लेम पे इसे बनाइए जिससे ये अंदर तक पक जाए। फ्लिप करके दूसरी तरफ भी इसको जहाँ तहाँ छेद कर दीजिए और इसे सिकने दीजिए। दोनों तरफ से थोड़ा अच्छा सुनहरा ये सिक जाए और काफ़ी कड़क भी हो जाएगा, आप महसूस करेंगे अब ये उतना सॉफ्ट नहीं रहा, एक्चुअली ये काफ़ी क्रिस्पी हो चुका है और आप अश्योर्ड हैं कि ये पक चुका है तो इसे निकाल लीजिए। और ये एक बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट ब्रेकफास्ट बनता है। टिश्यू पेपर पे उतार लीजिए और इसका एक्सेस ऑयल जो है वो टिश्यू पेपर में एब्जॉर्ब हो जाएगा। देखिए मैं एक बार और आपको बता देती हूँ, बहुत सारा बैटर चाहिए होता है, चीले की तरह ये पतले नहीं होते हैं ना, तो थोड़ा ज़्यादा सा बैटर लेकर लगभग दो लेडल फुल बैटर मैंने लिया है और थोड़े से ज़्यादा से तेल में इसको सेका जाता है और इस तरह फैला लीजिए पैन के साइज़ के बराबर जैसा ही मैंने इसे फैला लिया है।
और वो जब तक सिक रहा है मैं ये वाले की आपको प्लेटिंग दिखा देती हूँ। इसे सर्व किया है मैंने हरी चटनी के साथ। आप इसे चाय, अचार या दही के साथ भी खा सकते हो। केचप या लाल चटनी जो लहसुन वाली होती है उसके साथ भी बहुत मज़ेदार लगता है। बस सेकते जाइए और थोड़ा थोड़ा सा दोनों तरफ से इसको गोदते रहिए। थोड़े छेद कर देंगे तो ये बहुत अच्छे से कुक होगा, बहुत क्रिस्पी बनेगा और कच्चे पपीते का ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। Do give it a try. Thank you for watching guys.